तो क्या हो अगर स्पाइडर मैन सबको मारना चालू कर दे तो तो मार्वल मल्टिवर्स में हजारों टाइप के स्पाइडर मैन है और आज मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ सबसे डेंजरस स्पाइडर मैन Spider-Man Weapon 8 Weapon X प्रोग्राम से बना Spider-Man वही प्रोग्राम जो Captain America से स्टार्ट हुआ था और जिसने Wolverine जैसे characters को जन्म दिया तो Hello Weptastic fans मेरा नाम है सत्यमिश्चा और समय को सरांखों पर रखते हुए चलिए शुरू करते हैं वुलवरीन बर्फ में नंगा भाग रहा था तब ही उस पर अटेक करता है Spider-Man फिर वुलवरीन भी उस पर अटेक करता है ये चिल्लाते हुए कि हमें लडने की कोई जरुवत नहीं उनके लिए हम बस weapons हैं तुझे अपना नाम तक नहीं पता तो Spider-Man उसका जवाब देता है मुझे नाम की कोई जरुवत नहीं मैं जो करता हूँ उसमें मुझसे बेटर कोई नहीं है वुलवरीन confident था कि Spider-Man उसका कुछ नहीं बिगार पाएगा पर Spider-Man अपने arm से उसे हवा में लटकाता है और उसे जिन्दा जलाना चालू कर देता है वो उसे तब तक जलाता है जब तक उसकी skin पिखल नहीं जाती है और उसकी हड़ियां दिखने लग जाती है Spidey वापस अपने bunker में जाता है जहां उसका colonel उससे एक spider robot के जरीए बात कर रहा था पीछे से एक scientist बोलता है कि colonel ध्यान रखना ये weapons की problems ऐसे ही start होती है Spidey उसे अपना real name पूछता है और सब tension में आ जाते हैं Spidey समझ जाता है कि यही है जो बाकी weapons के साथ हुआ था वो ज्यादा curious हो गए उनका दिमाग खराब हो गया और वो रोग चले गए जिसको मुझे मारना पड़ा तो वो scientist Spidey को distract करने के लिए उसे next mission दे देता है Weapon 1 यानि Steve Rogers को मारने का वो बोलते हैं कि Steve Rogers ने 100 सानों तक खुद को हमेशा बचाया है एक hero बनने का नाटक करता हुआ पर वो अपने जैसे soldiers को एक बुरा नाम देते हैं क्योंकि वो orders नहीं मानता और अपने मन की करता है पर Peter की दिमाग में अभी भी Wolverine की बात चल रही थी वो Wolverine की last के पास भी जाता है तो वहाँ भी उसे Wolverine के नाम का tag मिलता है जिसमें Logan लिखा था Spider Man अगले दिन Captain America का पीछा करता है वो देखता है कि Cap Jogging कर रहे है तो एक Alley में वो Captain पे Surprise किक करता है Colonel बोलता है कि चल अब उसे Finish कर पर Spidey बोलता है कि नहीं पहले तू मेरा नाम बता Captain America स्पाइडी को पुरी तरह पीटने लगते हैं Colonel गुस्से में बोलता है कि बहस करना बंद कर और अपना Mission पूरा कर पर Spidey मरी मरी हालत में भी बोलता है पहले मेरा नाम बता Captain America गाली देते हुए से मार मार के उसका मास्क तोड़ देते हैं और Spidey बोलता है वाओ Captain America गाली दे रहे हैं तो इस मूसे Statue of Liberty को किस भी करता है सब सौक हो जाते हैं कि Spidey ने जोक मारा Spidey मरने की हालत में था और वो बस पूछ रहा था कि बस आखरी बार उसको उसका नाम बता दे Captain America सील्ड से उसकी जान लेने ही वाले थे कि Colonel बोलते हैं तेरा नाम Peter पारकर है और वो अधमरा Peter खड़ा होके एक आर्म कैप्टन के सर में घुसा के उसे वही मार देता है पीटर ने अभी भी उनके लिए काम करना नहीं छोड़ा था वो अभी भी हीरोस को मारने को तैयार था पर वो अपने नाम और अपने पास्ट के बारे में सोचने लगा था मतलब जल्द ही वो इनके अगेंच जाएगा तो ये दोजा 24 की एज अफ स्पाइडर वर्स का फर्स्ट इशू था जिसमें हम इस यूनीक वैपन एट पीटर पार्कर से मिलते हैं तो तुम बताओ कि तुम्हें क्या लगता है सोनी को ये इधर उधर की फिल्म्स बनाने से अच्छा ऐसा यूनिवर्स पे सोलर मूवीज बनानी चाहिए जहां हर मूवी हमें स्पाइडर मैन का एक अलग वर्जन दिखाएगी कुछ डार्क तो कुछ वन कैरेक्टर्स दिखाएगी और चाहे तो फ्यूचर मेन का क्रॉस ओर भी करा सकती है तो तुम्हें ये आइडिया कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताना और बाकि तुम्हारे मन में भी कोई प्लान है सोनी को बताने के लिए तो वो भी जरूर कॉमेंट कर देना